बोकारों में आज काली पूजा के उसर पर एक ऐसे पूजा पंडाल में लेकर चलता हूँ जहां पर फीम बनाये गया है जैसी करनी वैसी बरनी यह है देख सकते हैं आप सांसद आवाश मंदिर के सामने पूजा पंडाल बनाये गया है और इस पूजा पंडाल में हम लोग चलते हैं और दर्शन करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या है और माकाली का दर्शन भी करते हैं यह देखे जैसे हम लोग पंडाल में परवेश किये यहाँ पर आप देख सकते हैं नर्क का दवार और पुजा पंडाल में अब परवेश कर गए हैं जो कि आप नर्क का दवार भी बोल सकते हैं देखें यहाँ पर सामने एक इनसान को लटकाया गया है उल्टा आगे चलते देखते हैं और भी क्या है ये सेक्टर वन सी में त्यार किया गया है सांसद आवास के समीप ये देखे लटकाया हुआ है नर्क कदवार पूजा पंडाल का थीम है जैसी करनी वैसी भरनी और हम लोग एक गूफा के माध्यम से जा रहे हैं यहाँ पर देखिए एक गूफा में क्या क्या होता है नर्क में वो आपको इस पूजा पंडाल में दीख रहा है लाइटिंग थोड़ी कम है पूजा पंडाल अभी त्यारी हो रहा है लेकिन आप द्रिश्य देख सकते हैं चली आगे देखते हैं यह देखिए एक सजाई नहीं मिला है साप काटा है देखिए आगे की ओर एक और मूर्थी देख सकते हैं आप यह रहा अब यह रहा नर्क के राजा यबराज जी और उनके साथ चित्रकुप जी इस पूजा पंडाल का थीम है जैसी करनी वैसी भरनी अब यहां काली मा का दर्शन करें सेक्टर वन सी पूजा पंडाल के समीप काली मा का दर्शन करें पूजा पंडाल में पूजा पंडाल का थीम जैसी करनी वैसी भरनी सेक्टर वन सी सामसाद आवाज के समीप यह पंडाल बना हुआ है और यहाँ पर भीड़ देख सकते हैं सरदालों की उस साइड भी त्यार किया जा रहा है मूर्ती आगे कल पुजा पंडाल की सारी मूर्तिया त्यार हो जाएगी इसलिए आज का वीडियो यहीं तक सेक्टर वन सी पुजा पंडाल काली पुजा के उसर पर त्यार किया गया जैसी करनी वैसी भरनी तीम पर आगे इदर स्वर करद्वार है जो कल बनकर पूरी तरसे तयार होगा त्यार हो एउ नहीं गली बनकर प्लेष नहीं जो नहीं तो जो झाल किया खानी थाम हो टो और प्लेश च्टर प्लेष नहीं जो जाएगा? झाल झाल